गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स आज के वीडियो में हम worksheet फाइव और सिक्स का रिवीजन करेंगे। Worksheet नंबर फाइव जो कि संज्ञा है, यहाँ आपको संज्ञा की डेफिनेशन लर्न करना है। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे प्राणियों के नाम, वस्तुओं के नाम, प्राणी जैसे राहुल, द्रविड़, अकबर, शेर, मोर, वस्तुओं के नाम मेज़, कुर्सी, पेंसिल, स्थान के नाम कुतुब मीनार, यमुना, हिमालय, भाव के नाम खुशी, बचपन, बुढ़ापा, इस तरह से संज्ञा की डेफिनेशन लर्न करनी है। नेक्स्ट worksheet पर आते हैं क्वेश्चन नंबर टू, दिए गए संज्ञा शब्दों को सही स्थान पर लिखें। प्राणी का नाम गौरैया, अशोक, वस्तु का नाम कुर्सी, चित्र, स्थान का नाम कोलकाता, भाव में हँसी और सुंदरता। नेक्स्ट फाइव ए, लिंग। शब्द के जिस रूप से उसके पुरुष या स्त्री जाति होने का बोध हो उसे लिंग कहते हैं। इसकी डेफिनेशन आपको लिखवाई गई थी। लिंग के प्रकार स्त्रीलिंग और पुल्लिंग होते हैं, ये आपको अच्छे से लर्न करना है विद एग्जाम्पल। तो यहाँ हम लर्न करेंगे शब्द के जिस रूप से उसके पुरुष या स्त्री जाति होने का बोध हो उसे लिंग कहते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। और सभी नाम शब्द जो नेम्स होते हैं, नाम होते हैं, वो स्त्री या पुरुष जाति के होते हैं। तो इस तरह से आपको स्त्रीलिंग और पुल्लिंग की जो टेबल है वो अच्छे से लर्न करनी है। शीट फाइव ए, आपको इसमें स्त्रीलिंग और पुल्लिंग छाट कर लिखना है। राजा, रानी, हाथी, हथिनी, गायक, गायिका, भाई, बहन, मुर्गा, मुर्गी। दिए गए शब्दों से लिंग बदलें। सिंह, सिंहनी, बाघ, बागिन, कुम्हार, कुम्हारिन, बालिका, बालक, चिड़िया, चिड़ा, अध्यापक, अध्यापिका, गाय, बेल, मौसा, मौसी और ग्वालिन, ग्वाल। तो इस तरह से आपको स्त्रीलिंग और पुल्लिंग शब्दों को लर्न करना है। नेक्स्ट आता है दिए गए वाक्यों में से सही के आगे राइट और गलत के आगे रॉन्ग लगाएं। नदियों के नाम प्रायः स्त्रीलिंग होते हैं, ये सही है। पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्द पुल्लिंग होते हैं, जिससे कि पता चलता है कि ये पुरुष जाति के लिए है। क्रिया से लिंग की पहचान नहीं होती, ये गलत है। क्रिया से लिंग की पहचान होती है, जिससे जाता है और जाती है, इसकी एग्जाम्पल है। देशों के नाम प्रायः पुल्लिंग होते हैं, ये सही उत्तर है, जैसे कि Bharat, America, Pakistan, Australia. Last है गाय का पुल्लिंग भैंस है, ये गलत है। गाय का पुल्लिंग बैल होता है। तो इस तरह से आपको स्त्रीलिंग और पुल्लिंग शब्दों को याद करना है। नेक्स्ट है डेफिनेशंस। लिंग किसे कहते हैं? शब्द के जिस रूप से उसके पुरुष या स्त्री जाति होने का पता चले उसे लिंग कहते हैं। उदाहरण भाई, मोर, रानी और चूहा। लिंग कितने प्रकार के होते हैं? लिंग दो प्रकार के होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। स्त्रीलिंग तथा पुल्लिंग से आप क्या समझते हैं? तो पुल्लिंग जिन शब्दों से पुरुष जाति का बोध होता है वो पुल्लिंग कहलाते हैं, जैसे गुड्डा, युवक, बकरा। स्त्रीलिंग जिन शब्दों से स्त्री जाति का बोध हो स्त्रीलिंग कहलाते हैं, गुड्डी और युवती।
नेक्स्ट worksheet है वचन। आपको वचन वचन की डेफिनेशन लिखवाई गई है। शब्द के जिस रूप से व्यक्ति या वस्तु की संख्या के बारे में पता चले उसे वचन कहते हैं, जैसे कि झूला झूले, लड़का लड़के। वचन कितने प्रकार के होते हैं? तो वचन दो प्रकार के होते हैं, एक वचन और बहुवचन। नेक्स्ट प्रश्न था, एक वचन तथा बहुवचन से आप क्या समझते हैं? तो एक वचन शब्द के जिस रूप से वस्तु के एक होने का, सिंगल होने का पता चले, बोध हो, उसे एक वचन कहते हैं, जैसे लड़का, तितली, झूला। बहुवचन तो शब्द के जिस रूप से वस्तु के अनेक, बहुत सारे होने का बोध हो, उसे बहुवचन कहते हैं, जैसे लड़के, तितलियाँ और झूले। तो आपको ये डेफिनेशन लर्न करनी है। नेक्स्ट देखते हैं worksheet. इन शब्दों में से एक वचन और बहुवचन सही जगह पर लिखें। एक वचन आँख, पुस्तक, तितली, मुर्गी, बुढ़िया और लड़का। बहुवचन आँखें, पुस्तकें, तितलियाँ, मुर्गियाँ, बुढ़िया और लड़के। से आपको एक वचन शब्द क्या है, बहुवचन शब्द क्या है, इस तरह से आपको अच्छे से लर्न करना है। इसके लिए आपको बुक में टेबल्स भी दी गई हैं एक वचन और बहुवचन शब्दों की। क्वेश्चन है, रेखांकित शब्दों का वचन बदलकर खाली जगह पर भरें। दराज में कई चाबियाँ रखी थी, मयंक गलत चाबी ले आया। एक गमला है और कुछ गमले ले आओ। रानी चींटी आगे आगे चल रही थी और बाकी चींटियाँ उसके पीछे पीछे। क्वेश्चन है, कोष्ठक में से सही शब्द चुनकर खाली जगह पर लिखें। एक लड़की साइकिल चला रही है, बकरी घास चर रही है, चिड़िया उड़ रही है, सभी छात्राएं नाटक की तैयारी कर रही हैं। लास्ट है, दो लड़के घूम रहे हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, दिए गए वाक्यों के आगे राइट या गलत लगाएं। वचन से हमें किसी व्यक्ति या वस्तु की संख्या का पता चलता है, तो ये सही है कि वो संख्या में एक या अनेक, ये उसकी संख्या से ही पता चलता है। हस्ताक्षर और आंसू दोनों का प्रयोग हमेशा एक वचन में होता है, तो ये गलत है। बहुवचन के लिए भी हस्ताक्षर और आंसू का प्रयोग किया जाता है। संख्या में अधिक हो तो एक वचन होता है, ये गलत है। संख्या में अधिक होते हैं तो बहुवचन होता है। संख्या में एक हो तो एक वचन होता है, ये सही है, क्योंकि एक वचन के लिए हम एक का प्रयोग करते हैं। ऋतु का बहुवचन ऋतुएं हैं, ये सही है। तो इस तरह से आपको सारी worksheets अच्छे से रिवाइज करनी है। नेक्स्ट worksheet है सर्वनाम। तो नाम शब्द संज्ञा होते हैं और संज्ञा की जगह आने वाले शब्दों को हम सर्वनाम कहते हैं, जैसे कि मैं, मुझे, हम, हमें, आप, तुम, वह, उसे, उन्हें। तो ये इनके कुछ एग्जाम्पल्स हैं। संज्ञा की जगह आने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं और सर्वनाम शब्दों में भी एक वचन और बहुवचन होते हैं।
Worksheet की तरफ चलते हैं। संज्ञा और सर्वनाम शब्द छांटकर सही जगह पर लिखें। तो संज्ञा है रमेश, मोहन, कुत्ता, आगरा और आम। सर्वनाम है मैं, हम, इसका, तुम और वे। तो इस तरह से आपको संज्ञा और सर्वनाम शब्द लिखने हैं। सर्वनाम की डेफिनेशन आपको अच्छे से लर्न करनी है, जिसमें कि संज्ञा की जगह आने वाले शब्द क्या कहलाते हैं, सर्वनाम कहलाते हैं। एग्जाम्पल देंगे जैसे मैं, मुझे, हम, हमें और तुम। तो इस तरह यहाँ आपकी worksheets ख़त्म होती है। So do your revision. Thank you students, have a nice day.